क्या आपने हेनरी फोर्ड का नाम सुना है? हेनरी फोर्ड वो है जो फोर्ड कंपनी, जो बहुत फेमस कार कंपनी है, उसका जो बहुत जाना माना, जिसने उस कंपनी को कहीं से कहीं पहुंचाया, वो है हेनरी फोर्ड। एक किस्म से ऑनर है उसका। तो उसका एक बहुत फेमस डायलॉग है जो बेसिकली कुछ इस तरह से है, if you think you can you are right. ध्यान से देखना, ध्यान से सुनना इस बात को। If you think you can you are right, if you think you can not you are right. Basically अगर मैं Hindi में समझाऊं तो हेनरी फोर्ड कह रहा है कि अगर आप ऐसा सोचते हो कि आप कोई काम कर सकते हो तो आप बिल्कुल ठीक हो, आप वो काम कर सकते हो। और अगर आप ऐसा सोचते हो कि कोई आप काम नहीं कर सकते, यानी आपकी सोच में नकारात्मक है और आपको ये लगता है कि आप ये काम नहीं कर सकते, तो भी आप बिल्कुल ठीक हो, वो काम आपका कभी नहीं होगा। और ये बेसिकली इसके पीछे एक बहुत फेमस कहानी है कि हेनरी फोर्ड ने किस वक्त पे कही। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के अंदर एक वी एट इंजन करके एक बहुत रिवोल्यूशनरी एक समय माना जाता है कि जब वी एट इंजन की इन्वेंशन हुई, और वो फोर्ड फोर्ड कंपनी ने की थी। और उसमें कहा जाता है कि वो बहुत समय से जो उसकी आर एन डी टीम थी हेनरी फोर्ड की, फोर्ड कंपनी की, वो उसके ऊपर काम कर रही थी, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकल रहा था। तो एक दिन हेनरी फोर्ड आया और उसने यही कोटेशन, जो फेमस कोटेशन है कि if you think you can you are right, if you think you can not you are right, और उनको एक कमरे में बंद कर दिया अपने आर एन डी की टीम को कि आप अब तभी निकलोगे जब आप इसका इन्वेंशन कर लोगे, और सकारात्मक ढंग से सोचो कि आप इसको काम को कर सकते हो। और द स्टोरी सेज कि वो इवेंचुअली वी एट इंजन इन्वेंट हो गया। बेसिकली वो ये है कि आपकी सोच, आपकी जो सोच है वो आपका भविष्य बनाती है या बिगाड़ती है। अच्छा या बुरा भविष्य आपके जीवन में जो भी आपको मिलेगा वो आपकी सोच पे, कि आपकी सोच सकारात्मक है या आपकी सोच नकारात्मक है, इस पे डिपेंड करता है कि एंड रिजल्ट क्या निकलेगा। ऐसा हेनरी फोर्ड की कोटेशन के हिसाब से कहना है। अब मैं इसको एक और लेवल पे ले जाता हूं कि अपने यहाँ पे हिंदुस्तान में शायद ही कोई ऐसा आदमी होगा जिसने एक बहुत ही प्राचीन कहावत है जो प्रचलित है, जो नहीं सुनी होगी, कि मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। अब मुझे बताओ कि जो हेनरी फोर्ड ने बोला और इसमें क्या डिफरेंस है। एक ही बात है कि मन के हारे हार है। अगर आप मन से अगर आप हारा हुआ महसूस कर रहे हो या नकारात्मक महसूस कर रहे हो, अगर आपका मनोबल नेगेटिव है तो आप हार गए, ऑलरेडी हार गए, बिना कुछ किए हार गए, बिना एक्ट किए हार गए। और अगर आपका मनोबल इतना स्ट्रांग है कि उसके अंदर पॉजिटिविटी है, मन का बल बहुत ज्यादा है, तो आप जीत गए। कहने को एक ही बात है, लेकिन दोनों में एक बड़ा फंडामेंटल डिफरेंस है।
कि जो हेनरी फोर्ड ने जो बात कही वो सोच पर आके ख़त्म हो जाती है, यानी he is only talking about thinking. और हमारी कहावत ज़्यादा गहरी है, ज़्यादा पुरानी है, लेकिन उस गहराई के हिसाब से वो बात मन की कर रही है। There is a huge difference between सोच एंड मन। सोच जो है वो मन का एक छोटा सा पार्ट है, मन बहुत बड़ी घटना है जिसको साइंस माइंड कह देती है, लेकिन हमारे यहाँ पे ये जो प्रचलित वर्ड है मन, यानी मन के हारे हार है। अगर मनोबल अगर आपका है तो आप कुछ भी कर सकते हो, और अगर मनोबल टूट गया तो आप कुछ भी कर लो, आप हार ही जाओगे। अगर मन के हारे हार ही है और मन के जीते जीत, तो ये कितना जरूरी है, कितना जरूरी है, कितना महत्वपूर्ण हो जाता है कि हम मन को जाने, अपने मन के बारे में जाने, मन को काम करने के तरीके को जाने, क्या चीज़ मनोबल बढ़ाती है, क्या चीज़ मनोबल गिराती है, इस इस बात को जाने, और क्या तरीके हैं कि हम इसके मन को एक बेहतर ढंग से मैनेज कर सकें जिससे कि मेजोरिटी ऑफ टाइम मनोबल हमारा ऊंचा रहे। ऐसे कह देने से नहीं होता, हमें इसे समझना पड़ेगा, बहुत गहरी बात है। ये जो पॉडकास्ट है इसका उद्देश्य यही है कि बिल्कुल साधारण भाषा में, क्योंकि वैसे कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट है, स्कूल कॉलेज जाते हो, बाहर की दुनिया के लिए बहुत कुछ पढ़ाया जाता है, लेकिन मन के बारे में आपको कहीं कुछ नहीं पढ़ाते। मनोविज्ञान नाम की चीज़ है तो सही, लेकिन वो साइकोलॉजी कहीं अलग ही चली जाती है। ये जो मन का ज्ञान है इसके बारे में स्पिरिचुअलिज्म के अंदर हमारे यहाँ काफ़ी कुछ प्रचलित है, लेकिन वो ऐसी भाषा में होता है कि ना यंगस्टर्स को अपील करता, और जब आपकी कामना बाहर की दुनिया में आगे बढ़ने की है तो स्पिरिचुअलिज्म की तरफ आपका इंटरेस्ट होता नहीं। तो मेरा जो उद्देश्य है वो ये है कि साधारण से साधारण भाषा में जो हर किसी को समझ में आ सके, आप चाहे गांव के हो, चाहे आप शहर के हो, चाहे आदमी हो, औरत हो, कम उम्र के हो, ज़्यादा उम्र के हो, किसी भी बैकड्रॉप से आते हो, नौकरी करते हो, व्यापार करते हो, तो मेरा पर्पज़ ये है कि मैं आपको साधारण से साधारण भाषा में आपको इतने साधारण ढंग से समझा सकूं कि आप मन के बारे में सब जान लो, सो that कि आप उस पर काम करके जीवन में आगे बढ़ सको। थोड़ा बोरिंग हो सकता, सत्संग जैसा लग सकता है, लेकिन अगर आपको जीवन में सफलता चाहते हो, आगे बढ़ना चाहते हो, एक घंटा सवा घंटा अगर आप जीवन का दे दोगे तो आप कुछ ना कुछ यहाँ से लेके ही जाओगे। मैं हर बार बोलता हूँ, पिछली जो दो पॉडकास्ट थी लगती है बड़ी, लेकिन जिन भी लोगों ने सुना है, समझा है, उनको जीवन में उससे फ़ायदा ही होगा। तो इसलिए एक घंटा दे दो, ध्यान से सुनो बस, और चलते चलते सुनना है। कोई ऐसा नहीं है कि बैठ के कोई टीवी की तरह, मूवी की तरह देखना है। जब वॉक कर रहे हो, जब किसी अपने पॉइंट ए से पॉइंट बी पे अगर आप ऑफिस के काम के लिए जा रहे हो, कहीं भी लगा के कान पे सुन सकते हो। ये इसी तरीके से बनाया गया है कि सुनने से ही सब कुछ मालूम पड़ जाए, आपको ज़्यादा समय ना लगाना पड़े। और अगर अच्छा लगे, आपको लगे कि आपका कुछ फ़ायदा हुआ है, तो दूसरे लोगों से प्लीज़ इसको शेयर भी कर लेना। तो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि मन होता क्या है। कि साधारण भाषा में बोलें, मोटे मोटे तौर के ऊपर मन को हम तीन हिस्सों में बांट सकते हैं। तीन लेवल मान लो आप, एक ग्राउंड फ्लोर हो गया, एक फर्स्ट फ्लोर हो गया, एक सेकंड फ्लोर हो गया, ऐसे समझो तीन फ्लोर हो गए। और जो पहला हिस्सा या पहला तल है उसको वो है विचार का, जिसके बारे में हेनरी फोर्ड बात कर रहा है। विचार क्या होता है ये तो इससे तो हम सब अवगत हैं, इस सब का तो अनुभव हम सबको है कि सारा दिन जो भी हम सोचते हैं, जो भी हमारे खोपड़ी में विचार चलते हैं, वो उसके बारे में कोई इंट्रोडक्शन देने की जरूरत नहीं। By the way I have earlier mentioned also, अगर आप लोगों को नहीं पता तो एक एडल्ट जीवन जो होता है ना, जो एक एडल्ट इंसान जो होता है ना, उसके एक दिन में, एक दिन में पचास हजार से साठ हजार विचार रोज आते हैं एक आदमी को, एडल्ट आदमी को। और मजे की बात पता है क्या है? मजे की बात यह है कि ज़्यादातर विचार जो होते हैं, अगर आप उसको ऑब्जर्व करो, ध्यान दोगे तो रिपीटेड होते हैं, विच मीन्स कल भी आए थे वो विचार, परसों भी आए थे, आज भी आ रहे हैं, कल भी आएंगे, और वो रिपीटेड सेम सेम चीज चलती चली जाती है। और दूसरी इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, क्योंकि हम उस विचार पे कुछ काम नहीं कर रहे, तो उसमें से अगर ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो उसमें ज़्यादातर जो विचार होते हैं नकारात्मक होते हैं, नेगेटिव होते हैं। क्यों होते हैं ये नेगेटिव ज़्यादातर? उसका कारण ये है कि जब आप उसको मैनेज ही नहीं कर रहे, आप उसके बारे में कुछ जानते नहीं, किसी ने आपको बताया नहीं, आते जाते जिसका जो बस चलता है वो अपने विचार आपकी धर्मशाला के अंदर आपके तल के विचार के तल के ऊपर डाल के चला जाता है। और दुनिया को क्या करना है, दुनिया तो फुल ऑफ नेगेटिविटी से फैली हुई है, चारों तरफ घूम के देखो, न्यूज़ नेगेटिव, आसपास की घटनाएं, आसपास लोग जैसा महसूस कर रहे हैं, शिकायत करते हुए नेगेटिव लोग ही मिलेंगे। तो अगर आप कुछ नहीं कर रहे तो वो आपके विचार जो हैं वो नेगेटिव हो जाते हैं। बहुत थोड़ा हिस्सा होता है जो पॉजिटिव होता है, और जितने पॉजिटिव विचार आपके खोपड़ी में हैं वो आपको आपके जीवन को बेहतर बनाने में हेल्प करते हैं, और जितने नेगेटिव विचार हैं वो आपके जीवन का सत्यानाश करते हैं। सीधा गणित है। तो करना क्या है या होना क्या चाहिए कि विचार जो आने चाहिए पहले तो कम से कम आने चाहिए, रिपीटेड नहीं आने चाहिए। जितने आए उसमें मेजोरिटी जो है, अगर सकारात्मक कोई तरीका ऐसा हो जिससे मेजोरिटी विचार सकारात्मक आ सके और नेगेटिव विचार कम आए। मैं ख़त्म करने की बात नहीं कर रहा, मैं बोल रहा हूँ कम हो जाए और उसकी परसेंटेज बढ़ जाए, तो ऐसा हो सके तो विचार का तल हमारा बैलेंस्ड हो जाएगा। ये होगा कैसे या ये हो सकता है क्या? तो ये बिल्कुल हो सकता है। और कैसे होगा, जैसे जैसे आप आगे चलते जाओगे वैसे वैसे मैं इसको एक्सप्लेन करता चला जाऊंगा। अब दूसरे हिस्से पे आते हैं। मन का दूसरा जो हिस्सा है, जो विचार के तल से ज़्यादा बड़ा हिस्सा है, वो हिस्सा है जिसको हम बोलते हैं भाव का हिस्सा, यानी Feelings बोलो या Emotions बोलो, वो हिस्सा है जो एक बड़ा हिस्सा है। अब उसी इक्वेशन को देखते हैं जो हेनरी फोर्ड ने लिखी। अब सिर्फ क्या कर रहे हैं कि उसके थिंक वर्ड को जो है ना हम फील से रिप्लेस कर रहे हैं, दैट्स ऑल, कि भाव से रिप्लेस कर रहे हैं। वो विचार कह रहा था, हमने भाव से उसको रिप्लेस कर रहे हैं। तो अब इक्वेशन क्या बन जाती है, if you feel you can, you are right, if you feel you can not, you are right. यहां पे हमने सिर्फ यही कहा है कि सोच के देखो, अगर आपसे कोई चीज आपको दिल से लगती है, दिल से ऐसा महसूस होता है कि आप ये काम कर सकते हो, तो आप ठीक हो, हो ही जाएगा वो काम। और अगर आपका दिल टूटा हुआ है, आपको लगता है कि आपसे ये काम नहीं हो सकता, तो काम कभी नहीं होगा। तो इस विचार से अगर सोच के देखोगे तो विचार से ये ज़्यादा पावरफुल फोर्स हो जाती है भाव की। तो अब ये भाव क्या होता है, तो मेनली ये जो पॉडकास्ट है इसमें हम आगे जाएंगे तो इसका मेजोरिटी ऑफ हिस्सा मैं उसी पे ही कवर कर रहा हूँ कि भाव क्या होता है, ये पावरफुल फोर्स क्या होती है। और मैं आपको एक बात बता दूं कि आपका हर विचार आपके भाव को अफेक्ट करता है, उसका असर आपके भाव स्थिति पे होता है। Vice versa is also true. जो ये लार्जर तौर के ऊपर है वो ये है कि भाव अगर आपको समझ में आ जाए और अगर हम भाव की स्थिति को मैनेज कर लें तो विचार अपने आप मैनेज हो जाते हैं। और एक तीसरा हिस्सा भी है, एक तीसरा तल भी है, उसको बेसमेंट कह दो, जिसको हम बिलीफ का तल कहते हैं। बिलीफ बोलो या मान्यता का तल कहते हैं या सबकॉन्शियस का तल कहते हैं। ये सबसे बड़ा हिस्सा है। ये कौन सा हिस्सा है? एक किस्म से ऐसे है कि जैसे मन का जो मेमोरी वाला हिस्सा है, जहां यादाश्त कहते हैं, कि जिसके अंदर जो भी विचार आज तक आपने जीवन में किए, जो भी विचार, और उनको अगर थोड़ा गहरा कर लिया या वो विचार पुराने हो गए या आपने उसको अच्छे से याद करके अपने सिस्टम के अंदर बिठा लिया, तो वो आपके मन के जिस तल पे बैठ गया, जाके गहराई के अंदर स्टोर हो गया, उस तल को बिलीफ का तल कहते हैं। एंड सिमिलरली बचपन से लेके जब से आप पैदा हुए हो अब तक वाले हिसाब किताब में आपकी भाव स्थिति पे जो भी आपके अच्छे और बुरे अनुभव हुए हैं, जिसमें कभी दिल आपका खुश हुआ, कभी दिल आपका टूटा, अच्छे बुरे जो भी अनुभव आज तक आपको हुए हैं वो भी जाके उसी के अंदर स्टोर होते हैं, नीचे जाके, और ये स्टोर हो जाते हैं और ये आपके सबकॉन्शियस में रहते हैं, कॉन्शियस माइंड का हिस्सा नहीं है। और ये भी एक पावरफुल तल है जिससे आपके जीवन का ये तय होता है कि आप मस्त जीवन जी रहे हो या आप सफर कर रहे हो, सब कुछ जो आपने स्टोर कर रखा है। अब नेचुरली ज़्यादातर लोगों का विचार लेवल पे ही अनरेगुलेटेड है, अपने सोच के कुछ या अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके कुछ नहीं कर रहे, तो वहां से जो कूड़ा करकट है वो अगर आके अंदर बैठ जाएगा तो आपका जीवन उसी हिसाब से चलेगा। तो इसको भी, इसके अंदर भी हम ये मान लें कि विचार को एक किस्म से कोने में छोड़ दो, एक पुराना विचार हो गया और नीचे एक बिलीफ सिस्टम हो गया। इसको भी अगर एडजस्ट करना है तो बीच में हमारी भाव स्थिति जो है अगर वो एडजस्ट हो जाती है तो ऊपर और नीचे दोनों को एडजस्ट कर देती है। अब जरा हेनरी फोर्ड की इक्वेशन को इस इक्वेशन पे लगा के देखें, बिलीफ वाली लेवल पे। अब उसमें मैं क्या कर रहा हूँ, यू थिंक के को रिप्लेस कर रहे हैं बिलीव से। If you believe you can, you are right. If you believe you can not, you are right. यानी अगर आपको विश्वास है अपने ऊपर कि यह काम आप कर सकते हो तो आप बिल्कुल ठीक हो, और अगर आपको विश्वास है कि ये काम आप नहीं कर सकते तो भी आप सही हो। तो अब आप ये देखो कि ये फीलिंग से भी ज़्यादा पावरफुल फोर्स है जो जीवन को इन्फ्लुएंस करती है। और अगर आप इन तीनों फोर्सेस को मिला लो, सोच को, फीलिंग को और बिलीफ को, और अगर ये एक लाइन के अंदर अगर आपकी आवाज़ आती है कि कोई आपके मन से आवाज़ आती है कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, तो ये यहाँ पे जाके प्रूव होती है। मज़े की बात यह है कि अगर हम भाव को समझ लें, उसको मैनेज करना सीख लें, तो विचार और बिलीफ या सबकॉन्शियस अपने आप बेहतर हो जाते हैं, अपने आप बेहतर हो जाते हैं। कैसे होता है ये सब? तो ये सब जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा। तो मेनली नेक्स्ट जो अभी मैं जो आपको कंसंट्रेट करने वाला हूँ वो भाव के ऊपर ही कंसंट्रेट करने वाला हूँ, ताकि मैं आपको समझा सकूँ कि भाव क्या होता है। और देखेंगे कि कैसे जो चेंज ऑफ Emotions हैं या भाव स्थिति, जो हमारा जो काम है, मतलब अगर हम वर्क प्लेस पे देखें या अगर हम रिश्तों को देखें, चाहे वो पारिवारिक रिश्ते हों या हमारे रिश्ते हमारे दोस्तों के साथ हों, रिश्तेदारों से हों, समाज में अड़ोस पड़ोस के लोगों के साथ हों, तो कैसे जो हमारी मनोस्थिति है उसकी का अच्छा होना या बुरा होना कैसे उस पर प्रभाव डालता है आसपास के रिश्तों पे। एंड सिमिलरली भाव अवस्था का जो मनो मन की भाव अवस्था है उसका असर हमारे ऊपर फिजिकल और मेंटल लेवल पे उसका असर क्या पड़ता है। अगर हम डब्ल्यू एच ओ की माने तो 75% of the population of the world किसी ना किसी मानसिक रोग रोग से ग्रसित है। और उसमें मेनली ये होता है कि जो इमोशनल डिस्टर्बेंसेस हैं जिसके बारे में हम ज़्यादा कुछ जानते नहीं, मेनली उसी वजह से वो होता है। या भाव पे अगर आप जानकारी लेने जाओ, कहाँ से पढ़ो कहाँ से सुनो, तो अगर आप जाके देखो, जैसे आज की डेट में हम देखते हैं गूगल बाबा के पास हर चीज़ का आंसर होता है, तो गूगल बाबा पे भी अगर जाके आप चेक करोगे तो कुछ बहुत ज़्यादा कुछ अवेलेबल नहीं है। ये जो स्वभाव पे जो मेरी जो भी मेरी जानकारी है, जो मैंने जाना है, समझा है, उसके बारे में जो मैं बता रहा हूँ, मेरी समझ से जो कुछ भी आज तक मैंने बताया ये उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है। और इसलिए मैं चाहूँगा कि ध्यान से बैठ के आप इसको सुनो, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है।
इसको अंडरस्टैंड करना, इसमें कुछ ज़्यादा सीखने को नहीं है, लेकिन इसको अंडरस्टैंड करना, अपने स्वभाव को पहचानना। तो मैंने क्या किया, मैंने बेसिकली स्वभाव को सात पॉइंट्स में, सात पेयर्स में बांटा। तो ऐसे समझो जैसे सात सुर होते हैं ना, ये ऐसे ही सात किस्म की भाव अवस्था है जिसको मैं एक एक करके एक्सप्लेन करूंगा। हर भाव अवस्था को एक्सप्लेन करेंगे कि क्या होती है और इसका असर हमारे ऊपर क्या पड़ता है। हर भाव को मैं एक एक कहानी से जोड़कर, जैसा किसी ने पीछे लिखा था कि कहानी से अगर मैं जोड़ के समझाता हूँ कोई बात तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आती है। दो आई अंडरस्टैंड कि जिसने लिखा था वो ये चाह रहा था कि मैं अपने पर्सनल लाइफ के किस्से से जब जोड़ता हूँ तो तब अच्छे समझ में आती है, तो वो तो संभव हमेशा होता नहीं, लेकिन फिर भी हर एक भाव अवस्था को मैं कोशिश करूँगा कि किसी कहानी से जोड़ के सरल अंदाज में आपको समझाऊँ। बहुत कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट है ये, तो इसलिए इसको सरल अंदाज में समझाने की कोशिश है, तो देखते हैं कितनी सफलता मिलती है। एंड लेट्स स्टार्ट विद जो बेसिकली सात हैं। एक बार मैं आपको बोल देता हूँ, काम, क्रोध, मोह, लोभ, भय, ईर्ष्या, घृणा, ये मेनली सात हैं। सात के पेयर हैं इसके साथ जुड़े हुए कि ये नेगेटिव है। पहले हम विलेन को टच कर लेते हैं। जैसे कहानी होती है ना, एक स्टोरी टेलिंग होती है, तो उसके अंदर हम पहले विलेन की बात करते हैं, ये विलेन है, नेगेटिव Emotions हैं। इसके बाद इन्हीं के साथ जुड़े हुए हम Positive emotions की बात करेंगे। तो इसमें सबसे पहले काम की बात करते हैं। जो काम यानी काम वर्ड जो बना है वो कामना से बना है। आप उसको कामना कहो, उसको डिज़ायर कहो, उसको महत्वाकांक्षा कहो, उसको Ambition कहो, चाहत कहो, जो कहना है आप कहो। तो एक कहानी है जो एक किसान की कहानी है। किसी तरह से एक किसान था जिसकी बड़ी इच्छा करती थी, छोटा सा उसके पास एक खेत था और उसको बहुत इच्छा करती थी कि उसके पास बहुत सारी ज़मीन होनी चाहिए, तब वो ऐसे हो जाएगा और वैसे हो जाएगा और क्या हो जाएगा। तो एक दिन जैसे भी हुआ कि जिसके अंदर से भगवान उसके ऊपर खुश हुए और भगवान ने उसको बोला, आपको मैं वरदान देता हूँ कि कल सुबह जब सूर्य उदय हो तो सूर्य की पहली किरण के साथ आप चलना चालू कर दो और चल के सूर्य अस्त तक आप वापस इस पॉइंट पे पहुंच जाओ जिस जिस पॉइंट से स्टार्ट आपने किया है। तो जो घेरा आप बना लोगे वो सारी ज़मीन आपकी होगी। अब ऐसे वक्त पे सोच के देखो, शाम को आके बता दिया तो रात को, उस रात को उसकी अवस्था क्या रही होगी। उसने ना जाने क्या क्या प्लान बना दिए होंगे कि जो है कि ऐसे करेंगे हम, वैसे करेंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, इतनी बड़ी ज़मीन होगी, और पता नहीं रात को नींद भी आई होगी कि नहीं आई होगी। और अगले दिन वो निकला और निकलने के पहली किरण के साथ निकल गया और अपना चलते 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 चला गया। दोपहर चली गई, उसको लगता रहा कि वो और बहुत लंबा घेरा ले सकता है, ले सकता है। और कहानी ये कहती है कि जब उसने तय किया कि वो वापस चलना चालू करे तो वो पॉइंट पे पहुंच नहीं पाया और वो गिर के मर गया अधविचकार के अंदर ही, आधे रास्ते में।
ऑब्वियसली ऐसी जो कहानियां हैं वो साधारण नहीं होती। ऑब्वियसली कहानी में जो किसान है, दरअसल वो आदमी महत्वाकांक्षा का प्रतीक है और हम में से हर एक आदमी अपनी Ambition के पीछे भागता रहता है। और ये मान के रखो, जो कहानी बता रही है, किसी का घेरा कभी पूरा नहीं होता और एक दिन हम में से हर आदमी गिरता और मर जाता। ये बेसिकली देखा जाए तो हर आदमी की कहानी है ये। Ambition एक नेगेटिव भाव दशा है और अगर Ambition को आप कम करते जाओ, मतलब अगर ये नेगेटिव है तो इसका कोई पॉजिटिव साइड भी होगी, तो हम इसको इस तरीके से देखते हैं। इसको अगर हम कम करते चले जाते हैं, यानी एक ऐसी स्थिति हो जहाँ पे हमारी कामना ज़ीरो हो जाए, तो ऐसी अवस्था को हम कहते हैं निष्काम। होती है ना, निष्काम भाव से किया गई सेवा, जैसे बोलते हैं ना निष्काम भाव से की गई, तो निष्काम भाव वो अवस्था है जहाँ पे कामना या चाहत जो होती है वो ज़ीरो हो जाती है। मतलब जब हाइट ऑफ Ambition तक अगर हम जाएं, से on a scale of zero to ten पे अगर हम टेन पे जाएं, तो जो हाईएस्ट फॉर्म ऑफ Ambition या चाहत या कामना होती है, तो उस पर जाए तो हम देखेंगे कि वो एक किस्म से आप उसको मान लो सिकंदर है, जो सारी दुनिया जीतना चाहता था। सभी ने नाम सुना है सिकंदर का कि ग्रीक एम्परर था जिसने हिंदुस्तान तक भी आ गया था और पोरस के साथ उसकी फेमस लड़ाई हुई थी। तो उसकी भी कहानी यही है कि जब वो मरा तो बहुत फेमस कहानी है कि उसने बोला था कि मेरे कफन में से मेरे दोनों हाथ निकाल देना ताकि लोगों को पता चले कि ग्रेट अलेक्जेंडर भी जब इस दुनिया से गया तो खाली हाथ गया था। और हाइट ऑफ निष्काम जो है उसको हम देखें तो वो कैसी है, वो बुद्ध की जैसी अवस्था है। बुद्ध ऐसी अवस्था में पहुंच गए जहां पे उनको सिर्फ तन पे कपड़ा और जो भिक्षा में जो मिल जाए वो खा लेने वाला काम। और दोनों ही बहुत प्रभावी थे, दोनों का प्रभाव आज तक है इतने समय तक जाने से। और हम में से ज़्यादातर लोग ना तो सिकंदर हैं और ना हम बुद्ध हैं। तो ज़ीरो टू टेन में आप अपने आप को कोई भी नंबर दे दो कि जो आप Ambition में कामना की हाइट पे और निष्काम पे या ज़ीरो पे आप आप खुद कहाँ खड़े होते हो। तो अब दूसरे भाव पे आते हैं। दूसरा भाव जो है काम के बाद वो है क्रोध। क्रोध या Anger जिसको जो भी बोलो, ये एक ऐसा इमोशन है जिससे हम सब वाकिफ हैं, हम सबको इसके इसका टेस्ट पता है। थोड़ा ज़्यादा गुस्सा करते हैं या थोड़ा कम गुस्सा करते हैं, इससे पहचान लेकिन हम सबकी है। लेकिन फिर भी एक कहानी बनती है जिसके तहत मैं समझाऊं कि जो है कि क्रोध जो भी हम करते हैं, लेकिन क्रोध का ताकत कितनी होती है। हिंदुस्तान की हिस्ट्री में अगर हम हिंदुस्तान की हिस्ट्री की बात करें तो जानते हो सबसे ज़्यादा गुस्सा करने वाला व्यक्ति हमारे हिंदुस्तान में कौन हुआ? नाम है उसका मोहनदास करमचंद गांधी। ये नाम मैं इसलिए ले रहा हूँ, before he became Mahatma Gandhi he was Mohandas Karamchand Gandhi. वो हमारे ही जैसे एक ऑर्डिनरी इंसान थे उस टाइम में जब वो मोहनदास करमचंद गांधी थे, बैरिस्टर थे अफ्रीका के अंदर। और सबको पता है कि कैसे मोहनदास करमचंद गांधी को एक बार वहाँ पे ट्रेन के फर्स्ट क्लास के डब्बे से निकाल के बाहर फेंक दिया था अंग्रेजों ने, बाहर फेंक दिया था एक्चुअली, और यह कहकर कि Indians and dogs are not allowed to enter in the first class. उसके बाद उनका एक बहुत फेमस डायलॉग आया जो मोहनदास करमचंद गांधी का था। ही सेड कि today you have thrown me out of the train, tomorrow I will throw you out of my country. Just imagine करो कि कितना गुस्सा रहा होगा। इमेजिन करो कि आप उस जगह पे, उनकी जगह पे होते तो आपको कितना गुस्सा आता। लेकिन उनके गुस्से की एक्सटेंट देखो कि सब कुछ छोड़ छाड़ कर इंडिया आ गए। और इसके बाद हुआ क्या, एक ही मिशन के साथ आए थे कि अंग्रेजों को बाहर फेंकना, और वो मिशन उन्होंने पूरा किया। कि उस मिशन को पूरा करते हुए वो मोहनदास करमचंद गांधी से महात्मा गांधी बन गए। Anger is a negative emotion. गुस्सा जो है, क्रोध जो है, वो विनाश कर देता। मोहनदास करमचंद मोहनदास करमचंद जो गांधी थे, he converted his anger he converted his anger into non violence. उन्होंने अपने Anger को जो ऐसे कन्वर्ट कर लिया, ऐसे नॉन वायलेंस में कन्वर्ट कर लिया, हिंसा को अहिंसा में कन्वर्ट कर लिया, यानी Positive emotion में कन्वर्ट कर लिया। से आप गुस्से को कम करते करते ऐसे आ जाओ कि ज़ीरो गुस्सा रह जाए, तो it becomes a stage जो आ जाती है उसको हम शांति की स्थिति कहते हैं, शांत भाव बोलते हैं, यानी टोटली नॉन वायलेंट, टोटली अहिंसक। तो मोहनदास से वो महात्मा बन गए। This is the power of emotion कि अगर आप उसको ठीक से इस्तेमाल करो तो वो आपके जीवन को पॉजिटिव तरीके से बदल सकता है, और अगर ऐसे ही गलत ढंग से इस्तेमाल हो तो वो आपके जीवन को डिस्ट्रॉय कर सकता है। तो या तो आप महात्मा गांधी बन सकते हो या आप कुछ और बन सकते हो, रावण बन सकते हो। क्रोध और शांति के बीच में, हिंसा और अहिंसा के बीच में आप कहाँ आते हो, आप अपने आप को जीरो से दस के बीच में नंबर कहाँ दोगे, ये अपने आप को रेट करो, जैसे हम आपने पिछली बार किया। एक कहानी और कि इसका प्रभाव किसी आदमी के जीवन पे या उसके आसपास के लोगों पे क्रोध का क्या पड़ता है, ये एक कहानी मैंने यूज़ की हुई थी अपनी book software of positive thinking के अंदर यूज़ की हुई थी, उसको और शेयर करता हूँ कि ये कहानी एक बच्चे की है। एक ऐसा बच्चा जो बात बात पे, छोटी छोटी बात पे जिसको बहुत क्रोध आता था, तो उसके फादर को एक बार एक बड़ा यूनिक तरीका समझ में आया ये बात समझाने का कि इसका असर जीवन पे क्या पड़ता है। तो उन्होंने उस बच्चे को समझाया कि अगली बार तुमको जब भी गुस्सा आए तो एक उनको उसको हथौड़ा दिया और कुछ कील दिए कि जब भी गुस्सा आए तो एक दीवार के अंदर इस कील को तुम गाड़ देना। तो अब बच्चे को नेचुरली जब भी गुस्सा आता था तो वो जाता था एक दीवार के अंदर जाके कील गाड़ देता था। तो शुरू शुरू में तो कील नंबर ऑफ कील्स ज़्यादा गढ़ते थे क्योंकि बात बात पे गुस्सा आता था। अब धीरे धीरे कौन मेहनत करे, कौन इस सारे लफड़े में पड़े, जाके हथौड़ा उठाओ कील करो। तो धीरे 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 एक ऐसी स्टेज आई कि उसके कील गाड़ने की जो फ्रीक्वेंसी थी वो कम होती गई और अंत में आके ख़त्म हो गई। तो जब ख़त्म हो गई तो he came to his father and he said कि I have learned my lesson, कि देखो अब मेरे को गुस्सा नहीं आता, जो आप सिखाना चाहते थे मैंने सीख लिया। तो फादर ने कहा कि नहीं नहीं, अब आपको क्या करना है, जिस भी दिन आपको गुस्सा ना आए उस दिन आपने एक कील वापस दीवार में से निकाल देनी है, वापस ये वाला काम करना है। तो अब अगर गाड़नी नहीं है अब निकालनी है। तो धीरे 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 फिर वो जो है एक एक करके एक एक दिन गुजरते गए जिसमें उसको गुस्सा नहीं आता था, तो उसने एक एक करके कील बाहर निकाल ली। और वो जब सारी कील निकल गई वो अपने फादर को लेके आया कि देखो अब मैंने सारी बाहर निकाल ली। तो फादर ने उसको दीवार के सामने खड़ा किया और देख कि तूने कील निकाल तो ली, लेकिन उसके छेद जो है ना, उसके जो घाव है ना, वो अभी भी रह गए। एग्जैक्टली ऐसा ही है गुस्सा, कि गुस्सा करते वक्त हम कर देते हैं, लेकिन जो उसका असर होता है, चाहे आप अपने आसपास वाले पे जिस पे भी करो, उसका असर ना बहुत लंबे समय तक रहता है, वो अनरिपेयरेबल होता है, उसको वापस भरना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये है उसके इम्पैक्ट। और दूसरी तरफ जैसा था वो हमने बताया। तो आप बस इसका जो मोरल ऑफ द स्टोरी है वो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। Okay, so let's move on to the third one which is मोह। इसकी शुरुआत मैं एक कहानी सुना के करता हूँ आपको। ये कहानी आ, स्कूल के अंदर मैंने पढ़ी थी, छठी या सातवीं क्लास के अंदर थी, लेकिन आज भी वो कहानी याद है। तो जब मैंने ये मोह को कवर करने के बारे में सोचा तो I wanted to related it with a story. तो मेरे दिमाग में इंस्टेंटली वो स्टोरी आई, नेट के ऊपर अवेलेबल है। स्टोरी का शुरू का हिस्सा जो रेलेवेंट है वो मैं पढ़ के आपको सुनाऊंगा एज इट इज़, और बाद के हिस्से को मैं थोड़ा फासन अप करके करूंगा ताकि समय ज़्यादा ना लगे। तो लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट कहानी है। कहानी का नाम है हार की जीत, और राइटर जो थे इसके सुदर्शन राइटर थे, और छठी सातवीं आठवीं क्लास के अंदर जो भी थी वो थी। आप इसको हार की जीत करके डालोगे तो ये आपको गूगल पे मिल जाएगी। तो कहानी का शुरू का हिस्सा ऐसा है कि जैसे माँ को अपने बेटे और किसान को अपने लहलहाते खेत देखकर जो आनंद आता है, वही आनंद बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर आता था। भगवत भजन भजन से जो भी समय बचता, यानी भजन वजन करने के बाद बाबा के पास जो भी समय बचता था, वह घोड़े को अर्पण कर देते थे। घोड़ा एक्चुअली था ही बहुत सुंदर, बड़ा बलवान, उसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में ना था, और बाबा भारती उसे सुल्तान कह के पुकारते थे। उनके अपने हाथ से खर हरा करते, यानी खाना वाना खिलाते, खुद दाना खिलाते और देख देख कर प्रसन्न होते थे। बाबा भारती ने रुपया, माल, जमीन आदि सब कुछ छोड़ दिया था, यहाँ तक कि उन्हें नगर के जीवन से भी घृणा थी, और अब गांव के बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते थे और भगवान का भजन करते थे। और कहते क्या थे कि मैं सुल्तान के बिना नहीं रह सकूंगा। उन्हें ऐसी भ्रांति सी हो गई थी और वो उसकी चाल पर लट्टू थे।
जो सुल्तान की, और कहते कि ऐसे चलता है जैसे मोर घटा को देखकर नाच रही हो। और जब तक संध्या समय पर सुल्तान पर चढ़कर आठ दस मील का चक्कर ना लगा लेते उन्हें चैन ना आता। ये एक स्टोरी का एक पार्ट जो बेसिकली डिफाइन कर रहा है कि एक ऐसे आदमी की कहानी जिसने सब कुछ छोड़ दिया, लेकिन अब उसके पास घोड़ा है जिससे उसका मोह बंधा हुआ है। आ, मोह और प्रेम में बहुत फर्क है। यहाँ पे हम ये वर्ड यूज नहीं कर रहे कि उनका प्रेम है। प्रेम क्या होता है वो बिल्कुल एंटायरली डिफरेंट होता है। और ये अक्सर ये जो है हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं इस चीज़ के अंदर कि मोह को हम प्रेम बोल देते हैं कि हमारा बच्चों के प्रति मोह है। मोह एक अलग चीज़ है। मोह एक अंग्रेजी का जो वर्ड है पॉजेसिवनेस, उस पर ज़्यादा एप्लीकेबल है कि आप उस पर अधिकार जमाते हो, आप उसके मालिक हो जाते हो। जैसे इस कहानी में अभी तक में बाबा भारती का एक घोड़ा है, उनका उनके प्रति मोह है और मोह में वो मालिक बने हुए हैं उसके। तो कहानी आगे बढ़ती है कि उसी इलाके के अंदर, अब मैं अपने आप इसको शॉर्ट करके सुना रहा हूँ, कि एक डाकू होता है, डाकू खड़क सिंह होता है। तो उसके कानों तक भी ये बात पहुंच जाती है कि ऐसे ऐसे करके एक बहुत शानदार बलवान बढ़िया घोड़ा बाबा भारती के पास है। तो बाबा भारती के पास आता है और आके उस घोड़े को देखता है, बाबा भारती के साथ बातचीत करता है और बाद में बाबा भारती को बोलता है ये घोड़ा मुझे दे दो। बाबा भारती बोलते हैं कि ये घोड़ा तो मैं दे नहीं सकूंगा, मैं इसके बिना जी नहीं सकता। तो वो कहता है ये घोड़ा तो मैं लेके रहूंगा। अब वो चला गया। अब वो चला गया, इसके बाद बाबा भारती की रातों की नींद गायब हो जाती है। रात रात बैठ के चौकीदारी करते हैं कि कहीं वो घोड़ा खींच के ना ले जाए खड़क सिंह। कई दिन गुजर जाते हैं और खड़क सिंह का कहीं अता पता नहीं होता, बात आई गई हो जाती है। तो एक दिन अपना घूमने निकलते हैं, घूमने निकलते हैं तो एक दो मील दूर की तरफ निकले होते हैं, तो सड़क किनारे उनको एक गरीब आदमी बैठा हुआ दिखता है। जो गरीब आदमी उनको बोलता है कि मुझे नगर जाना है, तो मुझे नगर तक छोड़ दो तो आपकी बड़ी कृपा होगी। तो बाबा भारती को उस पर दया आ जाती है। दया आने से वो उसको अपने घोड़े पे बिठा देते हैं और लेके चलने लगते हैं। तो थोड़ी देर में वो झटका देता है, लगाम बाबा भारती के हाथ से छूटती है और पता चलता है कि वो गरीब के वेश में खड़क सिंह था जो घोड़ा लेके भाग गया। मैं सच कह रहा हूँ, ये कहानी बहुत रेलेवेंट है। ऐसी कहानियाँ जो पढ़ाई जाती हैं ना, स्कूलों में पढ़ाई जाती हैं, उस वक्त बच्चों का बुद्धि उतनी परिपक्व नहीं होती कि वो उसके डेप्थ को समझ सकें, ना ही टीचर ऐसे होते हैं कि जो उसकी डेप्थ को समझा सकें। लेकिन ऐसी कहानियाँ ऐसे वक्त में पढ़ाई जानी चाहिए, मेरे हिसाब से आईआईएम में पढ़ाई जानी चाहिए, जब आपको जीवन की समझ हो। तो अब यहाँ पे सिंबॉलिक तौर के ऊपर जो बेसिकली बात है, आपका किसी भी चीज़ से मोह हो, किसी भी चीज़ के ऊपर आप मालिकाना हक बना के रख लो, कैसी भी चीज़ के ऊपर पॉजिटिवनेस हो, लेकिन एक दिन आता है जब वो पॉजिटिवनेस आपके हाथ से खिंची जाती है, चली ही जाती है। जैसे रेत को अगर आप हाथ में जितना जोर से पकड़ के रखोगे, रेत को आप पकड़ नहीं सकते, वो हाथ में से फिसल जाएगी, निकल जाएगी। अक्सर हम रिश्तों पे ये गलती करते हैं, अक्सर ये गलती करते हैं। इसको भूल जाओ कि बाबा भारती है घोड़ा। किसी भी परिवार में, किसी भी रिश्ते के अंदर देखो, अगर हम में से कोई एक भी पॉजिटिव है, से पति पत्नी, उनमें से कोई भी एक जना पॉजिटिव है ना, और वो आप, आपका मालिक बन के बैठ जाता है, पत्नी हो या पति हो, तो दूसरे का जीवन हराम हो जाता, जीवन नरक बन जाता। सिमिलरली ये गलती हम अक्सर करते हैं कि अपने बच्चों को अपनी बपोती मान लेते हैं, उनके मालिक बन के बैठ जाते हैं। एक स्टेज तक बच्चों को एक वैल्यू सिस्टम देना, संस्कार देना, उनको पढ़ाना लिखाना, ये आपका जिम्मेवारी है, ये आपको करना चाहिए क्योंकि आप उनको इस दुनिया में लाए हो। लेकिन the moment they become independent, आपको उनको छोड़ देना चाहिए, उनके ऊपर पॉजिटिव नहीं होना चाहिए। लेकिन होता नहीं है। मैं पीछे एक टीवी के ऊपर ऐड देख रहा था, एक इंश्योरेंस कंपनी की कोई ऐड थी जिसके अंदर बाप और बेटे की ऐड थी। बाप 80 साल का है, उसका बेटा 60 साल का है, और 60 साल का बेटा आके बाप को कह रहा है कि मुझे कुछ पैसे चाहिए। अब वो मांग रहा है इंश्योरेंस के लिए, लेकिन बाप जो है वो उसको बोल रहा है कि हाँ उड़ाओ उड़ाओ पैसे उड़ाओ, तुम्हारा तो आज तक तुम उड़ाते ही आए हो, सिनेमा देखो जाके और जो है मिठाइयाँ खाओ, ये करो वो करो। तो ये ऐड है, तो जिसमें वो अपनी तरफ से एक रिश्ता दिखा रहे हैं कि जो यहाँ पे बाप की कितनी इज्जत कर रहा है। मैं ये बोल रहा हूँ कि दिस इज द पॉजिटिवनेस कि 80 साल की उम्र में भी हमारे यहाँ पे माँ बाप 60 साल के लड़के को भी पकड़ के बैठे होते हैं क्या सही है और क्या गलत बताने के लिए। कहानी को आगे बढ़ाते हैं। अब खड़क सिंह घोड़ा लेके चला गया। तो जब घोड़ा लेके जब भाग रहा था तो बाबा भारती ने उसको वापस बुलाया कि एक मिनट आ। तो उसने वापस आया, उसने बोला कि जो है कि बाबा भारती घोड़ा नहीं दूंगा आपको। कहता मुझे लेकिन एक चीज़ मांगनी है तेरे से, तो कुछ भी मांग लेना, घोड़ा नहीं मांगना, ये तो नहीं दूंगा, ये तो मेरा हो गया, ये तो घोड़ा मैं मांग भी नहीं रहा, घोड़ा तू ले जा, आज से घोड़ा तेरा हो गया, लेकिन ये घटना किसी को बताना मत, किसी को मत बताना कि जो है कि ये जो हुआ अभी। तो वो बड़ा हैरान हुआ खड़क सिंह कि घोड़ा नहीं मांग रहे तो ये घटना किसी को क्यों नहीं बतानी। तो बाबा भारती ने बोला कि जो है अगर लोग इस घटना को सुनेंगे तो लोग गरीब पे विश्वास करना बंद कर देंगे। बहुत रेलेवेंट बात है, बहुत रेलेवेंट बात है। ऐसी कहानियां सीधी सीधी इतनी डेप्थ होती है। दो ये बात अलग है कि स्कूल वाले लेवल के ऊपर हम इसका मीनिंग सिर्फ यही निकाल लेते हैं कि किसी का कभी ट्रस्ट नहीं ब्रेक करना चाहिए, जो कि बहुत सही है। लेकिन कहानी इससे आगे बढ़ रही है जहां पे ये दिखा रही है कि बाबा भारती उसी वक्त मुक्त हो गए। द मोमेंट जो है बाकी चीजों से जीवन में मुक्त हो ही रखे थे, लेकिन जो उनकी पॉजिटिवनेस थी या जो मोह था, जो पकड़ थी, जो मालकाना था, द मोमेंट किसी ने उसको खींचा तो ऐसा था जैसे किसी ने झटका दिया और उनको ये एहसास दिलाया कि बस ये नहीं करना, this is the cause of your misery, यही आपकी दुख का कारण है कि जो इतने दिन रात को आप सोए भी नहीं थे। खड़क सिंह ने कहा ठीक है जी, और खड़क सिंह चला गया। बाबा भारती उस दिन वापसी बड़े मस्त आए आके और अपना बिल्कुल बेफिक्र होके अपना जो अपना सोए। इतनी गहरी नींद उनको, इतनी बढ़िया नींद कभी आई नहीं थी। और आ, कहानी का एंड ये कहता, रात को चार बजे जब खड़क सिंह ने जाके जब उस बात पे विचार किया तो उसका मन विचलित हो गया, उसको अच्छा नहीं लगा। और वो रात को चार बजे वापस जब घोड़ा लेके वापस आया तो देखा गेट खुला पड़ा, अब कोई रक्षा करने वाला नहीं। उसी गेट पे बैठ के बाबा भारती लठ लेके बैठा रहता था, तो आज कोई भी नहीं है, वो घोड़ा छोड़ के चला गया। अगले दिन जब मुँह सवेरे जब चार बजे के आसपास बाबा भारती उठे और वो जब चल के जा रहे थे तो उन्होंने अस्तबल की तरफ देखा भी नहीं, क्योंकि उनको अब मोह मोह खत्म हो गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये देखना कि मुक्त हो चुके थे वो, लेकिन घोड़े ने मालिक की चाप पहचान ली और वो हिन हिना के आया। अब फिर वापस ये कि जहाँ कहानी एंड हो रही है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि बाबा भारती गए, उनकी आंखों में खुशी के आंसू आए और उन्होंने उसको गले से लगाया और वहाँ कहानी एंड हो जाती है। अब ये रिश्ता बिल्कुल अलग हो गया। ये बताने की कोशिश ये है कि एक ही रिश्ता कभी जो है अपने ही बच्चों में अपने अप्लाई करके देखना, जिसको आप पॉजिटिव मानते हो, द मोमेंट आप उनको मुक्त करते हो तो उनके प्रति जो आपका प्रेम भाव है वो बढ़ जाता, अपने आप ऑटोमेटिकली बढ़ जाता। ये बस इससे ज़्यादा मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूँगा कि मोह is possessiveness, it leads to it's a negative emotion, ये रिश्तों को सड़ाता है। तो और जो इसका जो इसको अगर मोह को कम करते चले जाएंगे, हम ज़ीरो की तरफ लेते चले जाएंगे, तो भाव आ गया मुक्त भाव, जहाँ पे बिल्कुल कोई मोह नहीं है, आपने किसी चीज़ के ऊपर कोई पकड़ नहीं बना रखी, आपने हर चीज़ को छोड़ रखा है और आपके आसपास के लोगों की जो जो सांस लेने की जो कैपेसिटी होती है वो बढ़ जाती है, लोग उन्मुक्त हो जाते हैं, लोग ज़्यादा खुश हो जाते हैं आसपास के माहौल में। तो बस इससे इतना ही मैसेज मिलता है। And let us move to next. उससे पहले आप uh, अपने आप को ज़ीरो टू टेन के बीच में रेटिंग दे दो कि चाहे uh, वस्तु हो, व्यक्ति हो, मतलब मैं एग्जांपल इस बेसिस के ऊपर है कि मैंने ऐसे घर देखे हैं जिनके अंदर लोगों ने बुक की शेल्फ की ढेर लगाया हुआ होता है, किताबें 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 किताबें, और मुझे नहीं लगता उतनी किताबें उन्होंने पढ़ी भी होती हैं, लेकिन अगर उनसे आप कोई किताब मांगो तो उनको उसको छोड़ने में दिक्कत आती है। ये किताब पे नहीं, किसी भी चीज़ पे एप्लीकेबल है। सो आ, आपका चीज़ों के प्रति, व्यक्तियों के प्रति आसपास कितना मोह है और कितने आप मुक्त हो, मोह मुक्त भाव वाले हो, इसके ऊपर ज़ीरो से टेन पे रेटिंग करो। अब इससे अगला जो भाव आता है तो जो है लोभ, लालच और Greed, ये जो है इससे अगला भाव है। तो इसके ऊपर एक कहानी सुनाता हूँ मैं आपको कि एक बार एक राजा था और एक दिन वो अपने महल से सुबह सुबह निकला और बड़े खुशनुमा माहौल के अंदर निकला। जैसे होता है ना, किसी किसी दिन हम सुबह उठते हैं तो हम बहुत खुश होते हैं। तो उठ के जा रहा था, सड़क के किनारे एक भिखारी बैठा था। तो राजा जैसे मूड में था, उसने भिखारी को बोला कि मांग क्या मांगता है, आज जो है मेरा दिल खुश है और मैं कुछ देने के मूड में हूँ। भिखारी ने उसकी तरफ देखा, प्रॉमिस ऐसा करो जो आप पूरा कर सकते हो और वरना मत करो। तो मुझे तो खाली ये जो मेरा कटोरा है ये अगर भर दो, अगर भर सकते हो तो बस इससे ज़्यादा प्रॉमिस कुछ नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है मेरी। तो राजा ने उसकी तरफ देखा, उसने कहा तू मुझे जानता नहीं, मैं राजा हूँ और तेरे को जब बोला कि कुछ भी मांग ले तो तू एक छोटा सा कटोरा दिखा रहा है और उसमें भी मेरे को ऐसे बोल रहा है जैसे अगर प्रॉमिस मैं कर रहा हूँ तो उसको मुझे पूरा करना चाहिए। असिस्टेंट को बोला कि ये इसका जो कटोरा जो है ना सोने की मुद्राओं से भर दो। अब स्टोरी से इसकी जो है वो भिखारी वो सोने की मुद्रा आई और जैसे ही वो कटोरे में डाली तो कटोरे में डलते ही कटोरा खाली, और मंगाई गई, और डाली गई, और मंगाई गई, और डाली गई। अब धीरे धीरे जो है वो उसकी कटोरी में डाले चले जा रहे हैं कटोरे में, और वो जो है वो खाली हुए चले जा रहा है और भीड़ जमा हो गई। अब क्योंकि जिद वाली बात ये थी कि भिखारी ने राजा से प्रॉमिस लिया था कि उसको कटोरा भरना है, तो अब राजा आया, राजा तो पीछे भी नहीं हट सकता, वो भरे जा रहा है, भरे जा रहा है और धीरे धीरे करके शाम तक सारा खजाना खाली हो गया और पब्लिक खड़ी हुई देख रही है कि आगे क्या होगा। ऑब्वियसली राजा को समझ में आ गया कि कोई साधारण भिखारी नहीं है और उसने उसके पैर पकड़ लिए और उससे पूछा कि भाई ये मतलब मुझे मुझसे गलती हो गई, दम्भ आ गया, मेरे में अहंकार आ गया, वो जो है ये, बट इसके पीछे स्टोरी है क्या, मतलब क्या कहानी है? भिखारी ने बोला कि कोई स्टोरी नहीं है, ये जो कटोरा जो मैंने बनाया हुआ है ये आदमी की खोपड़ी का बनाया हुआ है और ये आदमी की खोपड़ी ऐसी है कि इसके अंदर इसको जितना देते चले जाओ कभी पूरा नहीं होता। बस यही है Greed की डेफिनेशन या लोभ की डेफिनेशन, कि लोभ उस चीज को बोलते हैं कि जितना देते चले जाओ आप कभी पूरा नहीं होता। एक बहुत ही मशहूर अंग्रेजी फिल्म थी, हॉलीवुड की फिल्म थी वॉल स्ट्रीट करके, और जिसका हीरो जो है वो माइकल डगलस है जो बहुत फेमस है। और उसका उस फिल्म में ना एक बहुत मशहूर डायलॉग है कि Greed इज गुड। वो नेचुरली स्टॉक मार्केट के बैकग्राउंड पे बनी हुई है फिल्म, और किसी भी अगर स्टॉक मार्केट वाले आदमी से बात करोगे तो दो टर्म जरूर यूज़ करता है, Greed एंड Fear, कि कभी Greed ज़्यादा हो जाती है तो उसको Fear को स्टॉप करना चाहिए, फियरलेसनेस ज़्यादा हो जाती है तो Greed को स्टॉप करना चाहिए, या व्हाटएवर जो भी है। And he says greed is good. दूसरी तरफ आप किसी भी व्यापारी, मैं जिस भी सर्कल में बैठता हूँ, जैसे मैंने आपको बताया तो ज़्यादातर लोग व्यापारी करते हैं, तो अगर उनसे भी बोलोगे तो वो यही बोलेंगे कि यस, बिना Greed के या बिना लोभ के व्यापार कैसे हो सकता है, यह तो व्यापार को बढ़ाने की सबसे बड़ी ज़रूरत है। ऐसे ही दूसरी तरफ हम बचपन से सुनते आते हैं, जो हमें घर के सब बड़े या समाज जो बताता वो ये कहता है लालच बुरी बला है। उस वो जो स्टोरी सुनाएंगे, ग्रीडी डॉग की स्टोरी सुनाएंगे, वो मैंने कहीं कवर भी की थी। तरह तरह से ये बताया जाता है कि Greed इज बैड, लालच बुरी बला। तो मेरा ये कहना है एक तरफ अगर आप देखो तो एक अंग्रेजी कहावत है which says that profit is not a dirty word. उसका बेसिक मीनिंग ये है कि लाभ इज गुड बट लोभ इज बैड. ये बहुत लाइन इंपॉर्टेंट है कि लाभ इज गुड, लोभ इज बैड. एक पंचतंत्र की कहानी है जिससे थोड़ा और क्लियर करने की कोशिश करता हूं कि एक आदमी के पास एक ऐसी मुर्गी थी जो सोने का अंडा देती थी। सबने सुनी होगी कहानी। और रोज एक अंडा देती थी सोने का। एक दिन उस आदमी को लगता है कि क्यों ना मैं अगर इस मुर्गी को काट दूं तो सारे अंडे एक साथ निकाल लूं। और कहानी कहती है कि वो मुर्गी को काट देता है, मार देता है। अब यह कहने की बात है कि उसने मुर्गी काट दी। इस बात को स्टीवन कवी ने अपनी एग्जाम्पल के तौर के ऊपर बहुत अच्छे से इस्तेमाल करके एक अलग डायमेंशन दी, जिसमें वो कहता है दरअसल देखा जाए तो उसने कोई मुर्गी कोई काटेगा नहीं, कोई भी क्यों काटेगा। इन ए वे बातचीत यह है कि उसने मुर्गी की देखभाल नहीं की। मतलब मुर्गी है, सोने का अंडा देती है, रोज देती है, लेकिन उसने उसकी देखभाल नहीं की और धीरे धीरे देखभाल ना करने की वजह से मुर्गी कमजोर हो गई और धीरे धीरे एक स्टेज ऐसी आई कि कमजोर होके वो मर गई। दरअसल बस एग्जैक्टली यही लोभ के चक्कर में भी बिल्कुल ऐसा का ऐसा ही होता है कि हम इतने ज़्यादा उसके पीछे भागने के अंदर बिजी हो जाते हैं या हमारा फोकस उसके ऊपर इतना चला जाता है कि ये भी चाहिए वो भी चाहिए, सब चीज़ों को चाहिए वाला जो भाव है उसके पीछे इतने दीवाने हो जाते हैं, पागल हो जाते हैं, अंधे हो जाते हैं कि उसके चक्कर में हो ना हो अक्सर सौ लोग उठा के देखोगे जो लोभ के पीछे भाग रहे हैं वो अपने शरीर और सेहत का भूल जाते हैं और अंत में उसका नुकसान कर बैठते हैं। तभी वो अंग्रेजी कहावत बनी कि हेल्थ इज वेल्थ. या रिश्तों का नुकसान कर बैठते हैं कि रिश्ते निगलेक्ट हो जाते हैं, उस बीच में मानसिक स्थिति जो है बिगड़ जाती है, बहुत कुछ हो जाता है उस चक्कर के अंदर। पहले दवाइयों से शुरू करते हैं कि खाना जो है रूखा सूखा खाते हैं, अक्सर देखो ये अमीरों के साथ ये दिक्कत होती है, और मानसिक तनाव के चलते चलते बाद में रिश्ते, शरीर और जो है वो मन की शांति सबकी आहुति चढ़ा देते हैं लोभ के चक्कर में। लोभ दरअसल एक मांगने का भाव है, आपको लेके डूबता है, दिखता बहुत खूबसूरत है। और अब अगर हम इसे कम करते चले जाएं कि लोभ को धीरे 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 इसकी जो ऑन ए स्केल ऑफ टेन से नाइन की तरफ चलते जाएं, फिर एट सेवन जो भी धीरे धीरे करके जीरो की तरफ जाएं, तो जो स्थिति पहुंचती है उसे संतोष का भाव कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, बहुत ही खूबसूरत वर्ड है। ये संतोष भाव ऐसा नहीं है जो सुस्त भाव है कि जिसके अंदर बैठे हुए हैं। संतोष भाव ऐसा भाव है जिसके अंदर आपको जो कुछ भी है आप उससे संतुष्ट हो। और अगर आपके पास जो कुछ अगर फालतू है, अगर आपके सामने कोई आ जाए तो आपके हाथ देने के लिए उठ जाते हैं रादर देन की लेने के लिए उठ जाए। कुछ भी नहीं चाहिए, देने का भाव आ जाता है।
यानी राजा वाला भाव आ जाता, भिखारी वाला भाव चला जाता। अब इसके परफेक्ट एग्जाम्पल के तौर के ऊपर अगर आप ये देखो तो दुनिया के जो दो सबसे अमीर आदमी है ना, उनके एग्जाम्पल से मैं समझाना चाहूँगा कि जो है कि कैसे देने के लेने के भाव से देने के भाव में कन्वर्ट हुए प्रैक्टिकली देखते हुए। मे बी रॉबिन शर्मा की एक बुक है the monk who sold his Ferrari, उस बुक का भी थीम बेसिकली यही है कि उसका जो मेन कैरेक्टर है वो पहले वकालत करता है और वकालत करते हुए इतना डूब जाता है अपने नाम और शोहरत और पैसा कमाने के चक्कर में कि एक दिन कोर्ट रूम में खड़ा होता है और गिर जाता है। देन ही रियलाइज्ड कि ये तो गड़बड़ थी, तो वो दूसरी एक्सट्रीम पे चला जाता है, वो बेच देता है अपनी फरारी और मॉन्क बन जाता है। तो बेसिकली ऐसा ही होता है। जबकि मेरा जो कहने का मतलब है, जो मैं आपको कहने की कोशिश कर रहा हूँ वो ये है कि प्रॉस्पेरिटी के पीछे भागते हुए आपको पीस ऑफ माइंड नहीं खोना, इसका एक बैलेंस चाहिए। अक्सर ऐसा होता है कि आप प्रॉस्पेरिटी के पीछे भागते हो और पीस ऑफ माइंड खो देते हो। जो एग्जाम्पल मैं दो लोगों का देना चाहता हूँ, Bill Gates and Warren Buffett हैं। दोनों दुनिया के सबसे अमीर आदमियों में से हैं। तो एक टाइम में उन्होंने अपनी पूरी ताकत लगा के एक वेल्थ जनरेट करने के लिए पूरा ताकत झोंक दी, और अब दोनों ही इस वक्त क्या है कि सबसे बड़े दानी भी इस दुनिया के वो दोनों ही हैं। या अब लेटली एग्जांपल अगर जैसे मैं आपको कह रहा हूँ प्रॉस्पेरिटी और पीस ऑफ माइंड के बीच में एक बैलेंस होना चाहिए, तो उसका बिल्कुल लेटेस्ट एग्जांपल जो सुशांत सिंह राजपूत की जो सुसाइड कमिट करना, देखा जाए तो एक पोस्टर बॉय है इस जनरेशन का, जो पोस्टर बॉय आमिर खान की थ्री इडियट्स के बाद आया कि फॉलो योर पैशन। तो उस फॉलो योर पैशन के अंदर he followed his passion. He was a engineer, he was studying engineering, Delhi college of engineering के फाइनल ईयर में था, जिसको ड्रॉप करके और वो एक्टिंग के अपने पैशन के पीछे गया। और एक्टिंग के पैशन के अंदर भी जो उसका करियर ग्राफ जो आया टीवी से होते हुए, तो उसका हिट ही हिट आया, विच मीन्स आखिरी फिल्म भी उसकी छिछोरे भी हिट थी। लेकिन ये सीधा सीधा एक ही चीज़ बताता है, न्यूज़ को देखो, मीडिया को देखो, कि वो क्लिनिकल डिप्रेशन में था। तो what is what does it mean clinical depression? Basically ये कि आपकी मनोस्थिति में अशांति इतनी ज़्यादा है, हताशा इतनी ज़्यादा है कि आपके पास सब कुछ होने के बावजूद, बाहर की दुनिया का सब कुछ प्रॉस्पेरिटी के होने के बावजूद आपको जीने का कोई मकसद नज़र नहीं आता। जो मैं ये इमोशनल Emotions के ऊपर जो कुछ भी आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, वो अलग अलग Emotions हो सकते हैं, किसी का कोई डोमिनेटिंग, लेकिन बेसिकली आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ कैसी होगी ये उसको डिसाइड करते हैं। दरअसल एक तरह से देखो तो यह है कि क्रोध, भय, ईर्ष्या और घृणा, ये ऐसे भाव हैं कि जिनका हम सबको अनुभव है। हम सबको अपने अपने जीवन में कई दफ़ा एक्सपीरियंसेस हम कर चुके कि हम जब क्रोध आता है तो हमें पता है क्या है, जब हमें डर लगता है तो हमें पता क्या है, जब हमें किसी के प्रति ईर्ष्या होती है तो हमें पता क्या है, घृणा होती है तो हमें पता है कि ये क्या भाव की स्थिति होती है। और देखा जाए तो हर आदमी इन भावों के बारे में चाहे गहरे तौर पे ना जानता हो, लेकिन पहचानता जरूर है इनको। और ये भी सबको पता है कि ये भाव जो हैं आदमी के कष्ट का कारण बनते हैं। लेकिन दूसरी तरफ इन्हीं सात में से जो बाकी बचे हुए तीन भाव हैं, काम यानी कामना या Ambition जो है, और मोह या जिसको हम पॉजेसिवनेस कहते हैं, लोभ या Greed जो है, ये बड़े मायावी हैं, नेगेटिव भाव स्थिति हैं, लेकिन ये लगते बहुत भले हैं। देखा जाए तो इनके पीछे जाने का मन करता है। अदरवाइज मुझे कोई बताओ कि कैसे जस्टिस होगा कि Ambition को एनकरेज किया जाता है, उसको कॉम्पिटिटिवनेस कहा जाता है और उसको एनकरेज करते हैं, या मोह हो कि मोह को प्रेम का नाम देके ये कहा जाता है कि तो स्वाभाविक है और उस पर हम प्राउड फील करते हैं। सिमिलरली लोभ को भी एनकरेज किया जाता है, उसको बुरा नहीं माना जाता, लगता है कि जो है कि होगा लोभ लेकिन जितना मिल जाए उतना भला। बाद में यही तीनों चीज़ें जाके अगर आपको कोई बता भी देना ये आपके कष्ट का कारण बनेंगी, तब भी आप उसके पीछे जाने से नहीं घबराते। एक कहानी से एक्सप्लेन करता हूँ कि कल्प वृक्ष नाम की एक चीज़ होती है। कल्प वृक्ष वो होता है जो जिसके बारे में कहा जाता है कि उसके नीचे अगर बैठ के आप कुछ भी मांगो, जो भी आपकी कामना है वो पूरी हो जाती है। ये कल्प वृक्ष की ऊपर बेस्ड अपॉन कहानी है कि एक बार एक मुसाफिर एक जंगल से गुजर रहा था, तो जो है एक जगह थक गया और उसने आराम करने के लिए एक पेड़ के नीचे अपना बैठ गया, नीचे आराम करने लगा, सोने लगा, सो गया। कल्प वृक्ष का पेड़ था वो। बाद में थोड़ी देर बाद जब उसकी नींद पूरी हुई, जाग खुली, उसके मन के अंदर आया कि यार बहुत अच्छी नींद आ गई, बहुत प्यारी नींद आ गई, अब अगर यहाँ पे अच्छा भोजन भी मिल जाता तो क्या बात थी। जैसे ही आँख खोलता देखता है कि दो लोग आ गए और जो है जो स्वादिष्ट से स्वादिष्ट भोजन उसके सामने रख दिया। तो भोजन रख दिया तो उसने भोजन खा लिया। खाना खाने के बाद जो है वो उसने अपना सोचा कि अगर मुझे पानी भी मिल जाता तो ये भी मिल गया। अब अचानक जब अब पेट भर गया, then he realised कि ये हुआ कैसे। उसको लगा कि कहीं कोई यहाँ पे भूत प्रेत तो नहीं है, तो भूत प्रेत आ जाते हैं, क्योंकि वो तो कल्प वृक्ष के नीचे बैठा है ना, तो उसको लगता है कि कहीं ये मुझे मार तो नहीं देंगे, और वो उसको मार देते हैं। तो अब देखो इसकी कामना से शुरुआत हुई और भय तक पहुंची और भय से मृत्यु हो गई। अब शाहरुख खान की एक मूवी थी ओम शांति ओम, इसमें उसका ना एक बहुत ही फेमस डायलॉग था कि अगर आप कोई चीज़ पूरी शिद्दत से अगर कोई चीज़ चाहो तो सारी कायनात आपकी मदद करती है उसको पाने में। बेसिकली ये एक बहुत ही फेमस बुक है एल्केमिस्ट, जो पाउलो कोएल्हो ने लिखी थी, की थीम भी यही है। अब कल्पवृक्ष की कहानी हो, का डायलॉग हो या एल्केमिस्ट हो भला मांगो भला होगा, बुरा मांगो बुरा होगा। जैसी आपकी मनोस्थिति होगी ये आपका रिजल्ट निकलेगा। केस के अंदर मैं आपको ये शेयर करना चाहता हूँ कि जो है कि मैं भय को बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ, समझता हूँ इसको। मेरा ना डोमिनेटिंग ट्रेट है, जो एक ट्रेट, जो सात ट्रेट हैं, काम, क्रोध, मोह, लोभ, भय, ईर्ष्या में भय मेरे स्वभाव को डोमिनेट करता है। भी अगर आप देखोगे तो कोई ना कोई एक सातों में से कोई एक चीज़ होगी जो डोमिनेट कर रही होगी। ये बात अलग है कि जैसे मेरा भय कंप्लीट भय नहीं है, हमेशा भयभीत रहने वाला काम नहीं है। मेरा भय बड़ा स्पेसिफिक भय है जो बीमारियों और डॉक्टरों को लेकर रहता है। पॉडकास्ट में मैंने शेयर भी किया। तो एक तरफ मेरे को भय से मेरा जीवन जब भी कष्ट में आता तो कष्ट में आता, लेकिन दूसरी तरफ जो पावरफुल ट्रेट है वो अगर उसको हम भय को ज़ीरो करते चले जाएं तो जो है वो दूसरी तरफ जाके अभय बन जाता है या फियरलेसनेस बन जाती है। जो ट्रेट आपका इस तरफ पावरफुल है वो उस तरफ भी पावरफुल है। तो दूसरे शब्दों में जिस ट्रेट की वजह से आपको सबसे ज़्यादा कष्ट होता है, जो उसके अपोजिट एंड का जो पॉजिटिव ट्रेट है, आपको उससे ही, उसी वजह से सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा। जैसे मेरे केस में अगर मुझे Fear की वजह से मुझे कष्ट रहा है अपने जीवन में, तो फियरलेसनेस की वजह से मुझे जो कुछ भी जीवन में मिला है वो उस वजह से ही मिला। ये फिर टॉपिक किसी और दिन के लिए। हर भाव को जानो, उसके बारे में अवेयर हो जाओ, यही ऑब्जेक्टिव है इस पॉडकास्ट का। और आपका कौन सा भाव आपको पॉजिटिव एनर्जी देता और कौन सा भाव आपको नेगेटिव एनर्जी देता, बस सिर्फ जानना है। अगर हम इस भाव को जान लेंगे तो तभी हम उसको मैनेज कर सकते हैं। होता यह है कि हम दूसरे के स्वभाव के बारे में तो लगातार कमेंट करते हैं और दूसरे के स्वभाव को हम क्लेम करते हैं कि हम अच्छे से जानते हैं, लेकिन सच ये है कि हम अपने भाव को भी ढंग से नहीं जानते। अब ये जो भय है, तो अंत में अगर देखो तो भय किस चीज़ से भय होता है? आखिरी भय को अगर भय को लेते चले जाओ, बहुत सारे रूप हैं। जैसे मैंने अपना बीमारी का कहा, किसी को हाइट से है, किसी को पानी से है, किसी को किसी चीज़ से है, किसी को किसी चीज़ से है। लेकिन अंत में भाव, इसको भय को जाके देखो तो ये बेसिकली मृत्यु से ही भय होता है। तो उसका मतलब ये है कि असली फियरलेसनेस क्या है? असली फियरलेसनेस वो है कि जो जिसका डर, जिसका भय मृत्यु के प्रति चला जाए। तो सबको पता है जबकि कि एक दिन जन्म हुआ और एक दिन मृत्यु होगी, लेकिन जब मृत्यु का टाइम आता है तो सबकी फट लेती है। लेकिन असली पॉजिटिव भाव वो होता है, फियरलेसनेस वो होती है कि जब मृत्यु आए तो आप बिना किसी भय के उसके हाथ में हाथ डाल के बिना एक भी मिनट घबराए कि मेरे टाइम पूरा हो गया और चले जाओ, तो ये इसको डिफाइन करता है Fear एंड फियरलेसनेस को। आपका काम क्या है? आपका काम ये है कि आप अपने आप को रेटिंग दो कि आप भय और अभय वाले उसमें आप कहाँ ठहरते हो। And let us move to next. दरअसल इस भाव की जो मैं शुरुआत कर रहा हूँ ये आपको किसी कहानी से नहीं कर रहा, कुछ सवालों से मैं कर रहा हूँ।
और सवालों से हम आप ही से सवाल कर रहा हूँ, ये जानने की कोशिश करते हैं कि इस भाव में आप कहाँ खड़े हो। तो पहला सवाल ये है कि क्या आप बहुत कॉम्पिटिटिव हो? कि और कॉम्पिटिटिव इस सेंस में कि एक तो होता है कॉम्पिटिटिव और एक ये है कि कंपटीशन में अगर आप हार जाते हो तो क्या आप चिढ़ जाते हो? होता है ना कि कोई गेम खेल रहे हो, बैडमिंटन का गेम खेल रहे हो, हार गए, बहुत ही दिल लगा के शिद्दत से खेला, लेकिन हार गए तो इतने चिढ़ जाते हो, ये जानने की कोशिश है। तो क्या आपका स्वभाव ऐसा? अगर आपके सामने कोई आप ही के जानने वाले को, मतलब आपके अपने सर्कल का कोई आदमी है, आपका रिश्तेदार है, भाई बंधु, परिवार का आदमी, आपका दोस्त, कोई समाज में उठने वाला, तो कोई व्यक्ति आता है और आपके सामने आपके जानने वाले की दिल से तारीफ करता है, उसकी एब्सेंस में वो नहीं बैठा, तो आपको कैसा लगता है? क्या आप तारीफ सुन के चिढ़ जाते हो? अगर आपका कोई जानने वाला है, ऐसे ही कोई रिश्तेदार या जो है कोई दोस्त या समाज में उठने बैठने वाला आदमी या कुलीग, अगर उसको कोई सफलता मिलती है, उसको कोई सफलता मिलती है और ये जब खबर आपको मिलती है तो आपको कैसा लगता है? अगर लोग आपकी तारीफ करते हैं आपके मुंह पे बैठ के और दूसरों की बुराई करते हैं, तब आपको कैसा लगता है? और क्या आप ऐसे व्यक्ति हो जो हर वक्त अपने ही बारे में बात करता रहता है, किसी दूसरे के बारे में मैं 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 से कहानी शुरू होती है और मैंने क्या किया और मैंने क्या पाया, और दूसरे के बारे में कोई ना सुन रहे होते हो ना देख रहे होते हो, तो क्या आप ऐसे व्यक्ति हो? अब आप कैसे व्यक्ति हो मुझे ये नहीं पता, ये आप खुद जज करो इन सवालों के जवाब से। ये मैं एक ऐसे व्यक्ति की बात कर रहा हूँ जो मेरे जीवन में आ, मेरे रिश्तेदारी के अंदर रहा है, नज़दीक रहा है, और उसको Jealousy का ट्रेट बड़ा भयंकर ट्रेट रहा है, बहुत ही भयंकर ट्रेट रहा है। Jealousy मैंने उसी को देख के समझी है कि Jealousy से आदमी की हालत क्या हो जाती है। He is very competitive, very talented, लेकिन अगर कोई दूसरा व्यक्ति अगर जीत जाता है तो जितना जलता हुआ मैंने उसको देखा, या जो भी ट्रेट बोले कि उसके सामने किसी की दूसरे की तारीफ आ जाए तो जल के भुन जाता है बिल्कुल, और अगर आप उसकी तारीफ करो दूसरों की बुराइयां करो तो वो खुश हो जाता है। तो ये ये ट्रेट है। आप इनको बच्चों में भी देख सकते हो इस ट्रेट को, बहुत ही खतरनाक ट्रेट है कि जो जिसको हम सिबलिंग राइवलरी कह देते हैं, उस वक्त तो हमें उतना महसूस नहीं होता, लेकिन जैसे जैसे ये लोग बड़े होते हैं जिनको Jealousy का ट्रेट होता है, उन लोगों के साथ रहने वाले जो लोग हैं उनकी बड़ी दिक्कत आ जाती है, बड़ी परेशानी आ जाती है। पोजेसिवनेस और Jealousy, ये दो ऐसे ट्रेट हैं जो अपने आसपास के लोगों का जीवन जो है ना जीना हराम कर देते हैं। एक किस्म से ऐसा होता है जैसे इनके साथ नर्क में रहना जैसा हो जाता, क्योंकि jealousy makes a person very angry, very irrational, very unreasonable, very unattractive and very repulsive. उस वक्त तो बंदा ही बदल जाता है। वैसे तो किसी भी नेगेटिव अगर इमोशन के अंदर जाओगे, भाव भाव स्थिति में जाओगे तो आदमी आदमी नहीं रहता, वो आदमी बिल्कुल अनअट्रैक्टिव हो जाता, और वो अपोजिट साइड में जाएगा तो उसका अपोजिट यही है कि जो है कि वो बहुत अच्छा हो जाता है। अब जैसे इसके अंदर भी अपोजिट साइड क्या है, अपोजिट साइड अगर आप उसको जलन को Jealousy को आप ज़ीरो टेन टू आप घटाते चले जाओ तो वो ऐसी स्थिति आ जाती है जहाँ पे जिसको Compassion कहते हैं। अंग्रेजी का वर्ड है Compassion, Hindi का वर्ड है उसके लिए दया। अगर आप ये देखो कि जो है कि एक तरफ अगर जो Jealousy वाला आदमी है जिसको जब उस तरफ वाले ट्रेट पे है तो वो अगर जल जाता है किसी की सफलता को देख के, तो दूसरी तरफ दया भाव वाला आदमी या Compassion वाला आदमी अगर किसी को देखता है कि किसी की सफलता हुई तो उसके अंदर उसको उसके अंदर खुशी उमड़ती है। यानी बल्कि वो ऐसा होता है कि वो जाके साथ देके वो चाहता है कि ना केवल दूसरे तरक्की करें बल्कि बहुत तरक्की करें। तो अब इसके अंदर आप कहाँ ठहरते हो ज़ीरो टू टेन में, ये आप जज करो। And let us move to next भाव। आखिरी भाव का जो पेयर है ये है घृणा और प्रेम का, या Love एंड हेट का जो भी बोलोगे आप। तो मैं ये बोलूँगा कि जितने बाकी भाव, भाव अभी तक आए हैं, काम, क्रोध, मोह, लोभ, भय, ईर्ष्या, इसका मेरे को थोड़ा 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 अनुभव है जो मैं पर्सनली जो मैंने महसूस किया हुआ है या जिसको मैंने एक्सपीरियंस किया हुआ है, उसमें डर का ज़्यादा अनुभव किया हुआ है, बाकी चीज़ों का कम से किया हुआ है, लेकिन सबका अनुभव है। ये जो घृणा है ना, मैं ये अपने तौर पे कह सकता हूँ कि जीवन में आज तक एक भी व्यक्ति नहीं है जिसको मैं बोलूँ कि आई हेट हिम और आई हेट हर। तो ये भाव की मेरे को ज़्यादा पहचान नहीं है, मेरे खुद को भी ज़्यादा पहचान नहीं है। दो ये एक बात अलग है कि अगर इसको ज़ीरो करते चले जाओ, कम करते चले जाओ, टेन नाइन एट सेवन, तो जो भाव आता है वो प्रेम भाव आता है। प्रेम भाव का मुझे एहसास है, मुझे पता है, लेकिन उसका भी पूरी तरह से वो वाला एहसास नहीं जिसको मैं बोलूँ कि पूरी तरह से मैं प्रेम भाव को जानता हूँ। जो कबीर का दोहा है कि प्रेम गली इतनी सांकरी के आमे दो ना समाए, जिसका बेसिक मीनिंग ये होता है कि असली प्रेम वो होता है जब दो लोग एक हो जाएं, यानी कि उनमें कोई फ़र्क ना रहे। तो अगर दो हैं तो वो प्रेम में मिलावट आ गई, उसमें थोड़ी सी घृणा आ गई या थोड़ी सी Hatred आ गई। तो वो मुझे अपने परिवार के साथ या फैमिली के साथ या कुछ दोस्तों के साथ जो बहुत नज़दीक के हैं या अपने गुरु के साथ उसका एहसास है। Hatred का या हेट का या घृणा का एहसास नहीं है। जबकि नैरेटिव के तौर पर मैं समझ सकता हूँ कि ये अनलाइक क्रोध और ईर्ष्या जैसे जो भाव हैं उनमें इमीडिएट रिएक्शन आती है कि अगर आप कोई चीज़ ऐसी कोई ट्रिगर आया और एकदम से क्रोध आ जाएगा और एकदम से ईर्ष्या हो जाएगी, तो घृणा एकदम से नहीं होती, घृणा को समय लगता है, इसको पकाना पड़ता है, जैसे इसके बीज डालने पड़ते हैं और धीरे धीरे ये उगती है, जैसे पौधा उगता है। और लेकिन ये जब बैठ जाती है इसकी जड़ें बहुत भारी होती हैं, बहुत ही गहरी जड़ें होती हैं, तंग बहुत करती हैं। और पॉलिटिशियंस को इसका एहसास बिल्कुल बिल्कुल अच्छे से एहसास होता है कि कैसे ये धीरे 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 ये बीज बैठाने हैं, कि वो बांटते हैं आराम से। क्योंकि I always say कि पॉलिटिक्स जो है दैट थ्राइव्स ऑन कॉन्फ्लिक्ट्स, यानी पॉलिटिक्स को झगड़ा चाहिए, कोई झगड़ा चाहिए, तो इसलिए उनको झगड़ा क्रिएट करने के लिए वो क्या करते हैं कि आपको बांटेंगे, धर्म के नाम पे बांटेंगे, आपके बीज बोएंगे घृणा के, या जात पात के नाम पे या अमीर गरीब के नाम पे या काले गोरे के नाम पे, किसी भी नाम पे, क्योंकि उनको पता है कि जब तक ये कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट नहीं होगा तो वो किसी एक ग्रुप के रिप्रेजेंट करके नेता नहीं बन सकते। That is what they do. और वो ग्रेजुअली धीरे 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 बीज बोते हैं। और हम में से बहुत लोग, अभी जब देखता हूँ मैं अपने आसपास, ख़ास तौर पे जिस उम्र में मैं हूँ उसमें आसपास के लोग उसका शिकार बनते हैं। मैं देखता हूँ, कॉन्स्टेंटली देखता हूँ कि वो जो है धीरे धीरे कब बीज बोए जाते हैं। एक न्यूज़ देख रहे हैं, दूसरी न्यूज़ देख रहे हैं, एक एक चीज़ को फॉलो कर रहे हैं, and then they take one side कि किसी एक दल के साथ हो जाते हैं, फिर वो उसी लाइन को फॉलो करने लगते हैं और घृणा के बीज इतने आ जाते हैं कि उनकी आम जीवन की जो जीने का जो तरीका है, आम दिन के अंदर हर बात पे वो कुड़ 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 चलती रहती है। किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप में जाके देख लो कि कोई घटना घटेगी तो पॉलिटिशियंस के द्वारा क्रिएट किए गए जो Hatred है वो जो है वो आपसी रिश्तों के अंदर भी दरार पैदा करती है। तो दूसरी तरफ प्यार मोहब्बत है, जो पॉलिटिशियंस तो उससे बिल्कुल दूर रहते हैं, लेकिन वो बहुत ही खूबसूरत किस्म का एहसास है, बहुत ही खूबसूरत किस्म का एहसास है। और जो अगर मैं बोलूँगा कि पॉजिटिव साइड के अंदर अगर कोई लीड करेगा तो उसमें लीड करते वक्त प्रेम को जो है या प्यार मोहब्बत को सबसे ऊंचा दर्जा है कि अगर आपके अंदर प्रेम किसी भी वजह से उमड़ सकता है तो सारी चीज़ों को, सारी नेगेटिविटी को वॉश कर देता है। दो ये बात अलग है कि सारे पॉजिटिव भाव इसी किस्म के होते हैं। तो इसमें अभी मेरे पास सुनाने को ना कोई पर्सनल स्टोरी है, ना कोई मेरे पास मैं कोई स्टोरी रिलेट कर रहा हूँ। बस मैं ये कहूँगा कि इसी से हम इसका अंत करते हैं जो सात भाव हैं। और बहुत मुश्किल था ये, मैं ये एक किस्म से अभी महसूस कर रहा हूँ कि जैसे मैंने बहुत कुछ अनलोड कर दिया। ये देखा जाए तो शुरुआत जो हुई शेयर करने की, ये पॉडकास्ट की, ये लॉकडाउन के पीरियड के शुरुआत के साथ ही हुई। और इस पीरियड के बीच में मुझे ये अंदाज़ा था कि ये कितना मुश्किल काम है कि इसको ये जितनी लंबी जो जितना कुछ शेयर किया है, 20, 22, 23, 24, 25 वीडियोस मैंने शेयर की होंगी, उसमें 2-3 वीडियोस को हटा दो तो सारी वीडियोस बेसिकली जितने भी पॉडकास्ट हैं वो एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं। और जिसका बेसिक पर्पस ये था कि आ, कुछ ऐसा शेयर करना जिससे आपके अंदर बदलाव लाए, तो वो और इस ढंग से शेयर करना है कि देखने वाला अगर कहीं भी छोड़ के जाए तो वो यहाँ पे आ गया था तो कुछ ना कुछ लेके जाए। तो जो सफलता के सात नियम थे, तो पहले उसी से शेयर करने वाला काम था कि अगर मान लो कोई एक वीडियो देख के सफलता का पहला नियम देख के भी छोड़ के चला जाता तो वो कुछ ना कुछ लेके जा रहा है, जिससे अगर वो उसको भी अप्लाई करेगा तो उसके जीवन में बदलाव आएगा। सिमिलरली 3 नियम, 4 नियम, 6 नियम, तो जैसे सेट बनाए हुए थे कि पहले 3 नियम अगर कोई ले गया तो उसको भी फ़ायदा होगा। और सात नियम कंप्लीट करने के बाद बाकी जो कुछ भी ऐड किया गया वो मैं एक एक करके इसलिए ऐड करता रहा कि जैसे उसके बाद मेरी अपनी स्टोरी ऐड की, तो ये सात नियम जो बता रहा हूँ मैं, ये कौन बता रहा है उसके बारे में जानना ज़रूरी है। इसके बाद किताबें या बायोग्राफीज़ या मेरे जीवन में आई पर्सनैलिटीज़ या गुरु या जो कुछ भी शेयर किया, तो उसका ऑब्जेक्टिव ये था कि जो है इन सब के निचोड़ से ये जो कुछ सात नियम निकले हैं वही निकले। और जो अब जो ये जो भाव वाला है ये सबसे आखिरी के लिए रखा था क्योंकि सबसे बोरिंग है, देखने में सबसे बोरिंग है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे शरीर को चलाने के लिए हार्ट का एक रोल होता है ना, कि उसके बिना heart, if if heart stops working the body stops working. Similarly स्वभाव जो है, ये जो फीलिंग वाला जो लेवल है, ये जो भाव वाला लेवल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसके, इसको समझना। जब तक हम इसको नहीं समझते तब तक हमारे जीवन में एक सुर नहीं आ सकता जिससे हमें सफलता मिले। और अभी आपको क्या करना है, आपको ये सात नियम जैसे जो, जो सात भाव आपने जाने, इसके अंदर सिर्फ ये असेस करना है कि आपका अपना स्वभाव किस तरफ है। दोनों तरफ पुल कर रहा है, एक तरफ आपके पॉजिटिव भाव निकलेंगे और एक तरफ आपके नेगेटिव भाव निकलेंगे। जो डोमिनेटिंग भाव होंगे उससे आपकी मनोस्थिति तय होगी कि वो उसमें शांति है या अशांति है। वो एक क्राइटेरिया है ये देखने का कि कौन सी फोर्सेस जो है पॉजिटिव भाव डोमिनेट कर रहे हैं या नेगेटिव भाव डोमिनेट कर रहे हैं। तो इनको हमें क्या करना है, हमें ये करना है कि पॉजिटिव भाव की जो स्थिति है इसको बेहतर करना है, इसको इम्प्रूव करना है और नेगेटिव भाव को डिक्रीज करना। कैसे होगा वो? तो एक रास्ता तो ये है कि जैसे अगर आप भव सागर के पार जाना चाहते हो, अगर आप मोक्ष प्राप्त करना चाहते हो तो आप किसी गुरु के पास जाओ और वो आपको गीता के बताए जो तीन रास्ते हैं, भक्ति मार्ग या ज्ञान मार्ग या प्रेम मार्ग, इनमें से कोई रास्ते के ऊपर ले जाके और आपको भाव भव सागर से पार ले जा सकता है, मतलब बियॉन्ड Emotions ले जा सकता है, Emotions पे जीत पा सकता है। और अगर आप नॉर्मल व्यक्ति हो या यंग हो, अभी आपको जीना है, इसी संसार में जीना है और आप चाहते हो कि बाहर की दुनिया में प्रॉस्पेरिटी रहे और अंदर की दुनिया में पीस ऑफ माइंड बना रहे, वो भी ना खोए और उसको क्वालिटी ऑफ लाइफ की तरफ ध्यान देते हो, तो पहले तीन नियम जो मैंने बताए हैं सफलता के सात नियम में, वो तीन नियम गीता के ही इन्हीं तीन जो रास्ते, जो भक्ति मार्ग, प्रेम मार्ग और ज्ञान मार्ग है, इसका डाइल्यूटेड वर्जन है and that will help you in stabilizing your emotional state. कि उसमें इमोशनल स्टेट के ऊपर एक आपकी बहुत अच्छी मजबूत नींव बनती है, आप एक अच्छे इंसान बनते हो। और इसके बाद बाकी जो चार नियम हैं वो जब दुनियादारी में जाते हो प्रॉस्पेरिटी के लिए, तो जो कॉम्पिटिटिव दुनिया है बाहर की, उसमें कैसे वो चार नियम आपको हेल्प करते हैं आपका जो भी गोल है उसको प्राप्त करने के लिए। अंदर के लिए कोई गोल नहीं है, अंदर हम सिर्फ माहौल बना रहे हैं इन तीन नियमों से, ताकि आपका अंदरूनी हिस्सा मजबूत रहे, शांत रहे, बस इतना ही ऑब्जेक्टिव है। और अब इसके साथ बिल्कुल अंत है इसका। लंबी यात्रा थी, एक ऑडियो बुक की तरह है, जो पूरे अगर उसको देखोगे तो ये कंप्लीट हो जाती है। जो भी अंत में आए हैं वो जाके पहले सात नियम पे ही काम करें, क्योंकि वही इंपॉर्टेंट है अंत में। आगे आने वाले समय में मैं कुछ और पोस्ट करूंगा या नहीं अभी मुझे नहीं पता। अगर कुछ सवाल आएंगे, कुछ फीडबैक आएंगे तो हो सकता है उनके क्लैरिफिकेशन पे काम करूं, लेकिन जो गहराई वाला जो काम था, जो बोरिंग काम था, वो पूरा हो चुका। ऑनवर्ड अगर मैं कुछ भी शेयर करूंगा तो वो लाइटर शेप में होगा, जैसे पहले वाले वीडियोस होते थे, कि ताकि बोरिंग ना हो। लेकिन ये भी ज़रूरी था, इसलिए पूरा हो गया। Bye now and let us see आगे क्या होता है।